Hello everyone, welcome back to my channel Beauty Zone. आज मैं आपके साथ जो ये मैंने बेस makeup किया है ये मैं शेयर करूंगी। ये मतलब बिल्कुल बहुत मतलब कि अच्छा और बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा जो बिगनर्स हैं उनके लिए भी, और जो अगर कोई पार्टी makeup करना चाहते हैं तो उसके लिए भी। तो आपको बहुत ज़्यादा लेयरिंग भी नहीं करनी पड़ेगी और इजीली आपका ये जो बेस makeup है ये रेडी हो जाएगा। मीन्स जो पार्लर वालों का जो हम कहते हैं ना सीक्रेट, वो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी कि वो कैसे अपना जो है बेस makeup जो है वो कैसे रेडी करते हैं और वो कैसे अपने makeup में हर चीज़ ऐड करके आपका बेस जो है वो इतना ज़्यादा मतलब फ्लॉलेस लगता है। आपके सामने ही है, ये देखिए भी बेस कितना ज़्यादा फ्लॉलेस लग रहा है और कितना अच्छा लग रहा है। सिर्फ इसीलिए क्योंकि जो मैंने इसमें जो इंग्रेडिएंट्स जो जो चीज़ें यूज़ की हैं वो मैं सब आज आपके साथ शेयर करूंगी। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे, अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ में शेयर कीजिएगा। अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को। Thank you, thank you so much.
पहले मैंने फाउंडेशन ली है, उसको मैंने एक जो शीशे का बाउल है, कांच का बाउल है, उसमें मैंने उसको दो पंप के आसपास उसको ऐड किया है। फिर उसके बाद मैंने थोड़ा सा प्राइमर उसमें ऐड किया है। जो भी आप प्राइमर कोई भी हो आप ले सकते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा ज़्यादा क्वांटिटीज़ नहीं लेनी। फिर उसके बाद मैंने इल्यूमिनेटर लिया है, इल्यूमिनेटर का भी वन ड्रॉप मैंने उसमें ऐड किया है, ठीक है। फिर उसके बाद मॉइस्चराइज़र है, मॉइस्चराइज़र नहीं है, मैंने सनस्क्रीन ऐड की है जो आपके पास अवेलेबल है। मैं वीडियो में आगे आपको सबके ऑल्टरनेट्स भी बताऊंगी कि हाँ आपके पास ये नहीं है तो आप कौन सा यूज़ कर सकते हैं। फिर मैंने गुड वाइब्स का रोज़ हिप फेशियल ऑयल है, मैंने उसको ऐड किया है दो ड्रॉप्स। फिर उसके बाद मैंने फिट मी का लूज़ पाउडर है वो ऐड किया है, बहुत ही पिंच, बहुत ज़्यादा नहीं। फिर उसको मैंने एक ब्रश की हेल्प से अच्छी तरह से इसको मैंने मिक्स कर लिया है। और फिर मैंने अब देखिए अपने फेस को मैंने वॉश कर लिया है। सिंपली मैंने इसको अपने फेस वॉश से वॉश किया है और मैंने कोई मॉइस्चराइज़र नहीं लगाया, सिर्फ टोनर लगाया है। और उसके बाद मैंने इसको अप्लाई किया है क्योंकि मॉइस्चराइज़र मैं ऑलरेडी ऐड कर चुकी हूँ तो मेरी वो एक लेयरिंग भी कम हो जाएगी। तो मैंने इसको अपने ब्रश की हेल्प से मैंने इसको ब्लेंड कर, सॉरी अप्लाई कर लिया है। आप, आप चाहें तो इसको फिंगर से भी ब्लेंड कर सकते हैं और बिल्कुल बहुत इजीली फिंगर से भी ब्लेंड हो रहा था और ये ब्यूटी ब्लेंडर से भी ब्लेंड हो रहा था। जब आप देखेंगे तो आप देखिएगा कि इतना अच्छा फ्लॉलेस बेस लग रहा था और अंदर से ऐसे जैसे ग्लोइंग फेस, आपका फेस बहुत ज़्यादा ग्लो कर रहा है। बिल्कुल पार्टी makeup के लिए आपका जो बेस है वो रेडी हो चुका है। अगर आपने हाइलाइटर नहीं भी लगाना तब भी आपका फेस बहुत अच्छे से ग्लो करेगा। रिजल्ट देखिए आपके सामने ही है।
तो गाइस आपने देख लिया कि मैंने ये अपना जो बेस है वो कैसे रेडी किया है। ये देखिए, ये आपके सामने ही है। मैं ऑलमोस्ट सारा मेरा फिनिश हो चुका है, मैं अप्लाई कर चुकी हूँ। ठीक है, इवन की face as well as neck also, क्योंकि अगर आपने अपने फेस पे, अपने ईयर्स पे, अपने नेक पे आपने ज़रूर अप्लाई करना है हर एक पार्ट पे। ये ना हो कि हमारा फेस डिफरेंट लगे और हमारी नेक अलग लगे, ऐसा कुछ नहीं है। तो अपने अपने पूरे फेस के ऊपर उसको इजीली अप्लाई करना है और डिपेंड करता है कि आपने उसको ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करना है या आपने उसको ब्रश से ब्लेंड करना है। अगर आप ब्रश से करना चाहते हो तो कवरेज थोड़ी सी ज़्यादा आएगी, अगर आप ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करते हैं तो मतलब बिल्कुल नेचुरल फिनिश आएगी। मुझे थोड़ी सी नेचुरल फिनिश अच्छी लगती है रूटीन नॉर्मली। अगर कहीं पार्टी makeup हो फिर डिपेंड करता है कि मैं उसको ब्रश से ब्लेंड कर लूँ। ठीक है, तो मैंने जो जो इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं मैं उनको आप, उनके आपको ऑल्टरनेट्स भी बता देती हूँ, मीन्स अगर आपके पास नहीं है तो। ठीक है, फर्स्टली देखिए प्राइमर तो सबके पास होगा। मैंने, मेरे पास ये नायका का छोटा प्राइमर था, मैंने यही यूज़ किया है। आपके पास जोन सा भी प्राइमर हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप क्रीम वाला भी यूज़ कर सकते हैं। अगर क्रीम वाला प्रोडक्ट देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में बताइएगा, मैं आपको एक बहुत अच्छा प्राइमर रिकमेंड करूंगी। हालांकि मैंने उसके ऊपर भी वीडियो बनाई है, वो भी मैं करूंगी। ठीक है, नेक्स्ट जो हमने ली थी फाउंडेशन, फाउंडेशन आप कोई भी ले सकते हैं। मैंने मार्स की ली थी ब्लॉसम, आप कोई भी फाउंडेशन ले सकते हैं, चाहे फुल कवरेज हो चाहे आपकी नॉर्मल फाउंडेशन हो, अपने आप उसकी कवरेज बढ़ जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट है मैंने इल्यूमिनेटर यूज़ किया था। अगर आपके पास इल्यूमिनेटर नहीं है डोंट वरी, आपके पास आ, वो होगा हाइलाइटर, ड्राई वाला हाइलाइटर, बट उसमें बहुत ज़्यादा चंकी पार्टिकल्स नहीं होने चाहिए। ठीक है, आप उसका पाउडर निकाल के, मतलब स्पूली से या किसी स्पून से साइड से निकाल के उसका पाउडर आप उसको अपने इस मिक्सचर में ऐड कर सकते हैं। नो प्रॉब्लम, कोई ऐसा नहीं है कि इल्यूमिनेटर नहीं है हम कैसे करेंगे, सब सबके ऑल्टरनेट्स होते हैं। ठीक है, इल्यूमिनेटर नहीं है, ये लूमी क्रीम्स हैं, चाहे लैक्मे की हो चाहे मामाअर्थ की हो, जो सी भी हैं आप वो ऐड कर सकते हैं एज you wish. ठीक है, उसके बाद मैंने मॉइस्चराइज़र यूज़ किया था। मॉइस्चराइज़र अगर मैंने तो डायरेक्ट ही ये यूज़ किया है सनस्क्रीन, क्योंकि मुझे सनस्क्रीन तो नॉर्मली डे का है तो फिर सनस्क्रीन हम अप्लाई करेंगे। अगर नाइट में हो तो आप अकेला मॉइस्चराइज़र भी यूज़ कर सकते हो। मॉइस्चराइज़र आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, चाहे लैक्टोकैलामाइन है आप वो भी यूज़ कर सकते हो। कोई ऐसा नहीं है कि मेरे पास ये नहीं है मेरे पास वो नहीं है, जौन सा है आप वो यूज़ कर सकते हो।
उसके बाद मैंने लूज यूज़ किया था लूज पाउडर। अगर आपके पास लूज पाउडर कोई भी है, आप वो यूज़ कर सकते हो। लैक्मे का है, लैक्मे का भी यूज़ कर सकते हो। अगर लैक्मे का नहीं है, इन केस कोई भी लूज पाउडर नहीं है, तो आप अपना कॉम्पैक्ट लीजिए, का हाईलाइटर है, वैसे ही आप अपने कॉम्पैक्ट के भी उसको पाउडर की फॉर्म में उसको निकाल के आप उसको ऐड कर सकते हैं और आप अपना बेस रेडी कर सकते हैं। कोई दिक्कत नहीं है, जो जो प्रोडक्ट्स हैं आप उन प्रोडक्ट से बहुत अच्छा अपना बेस तैयार कर सकते हैं। आप इसको रेडी ज़रूर कीजिए, आप इसको ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए, आप डेफिनेटली इसको रिग्रेट नहीं करेंगे, बहुत अच्छा है। सबसे प्लस पॉइंट इसका ये है कि हमने इसको बना लिया, कहीं पे भी जाना है हमने सारा मिक्स कर लिया, हमें अलग अलग चीज़ें लगा के लेयर अप नहीं करनी पड़ेगी बहुत ज़्यादा। मुझे इसका ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट लगता है कि हमें बहुत ज़्यादा लेयरिंग नहीं करनी पड़ेगी, तो हमारा ये काम इसी में ही हो जाता है। अब मैंने इसके ऊपर जस्ट अपने कॉन्टोरिंग और अपना हल्का सा ब्लश लगाया, उसके ऊपर मैंने और कुछ नहीं लगाया, इवन कि मैंने पाउडर के साथ भी इसको सेट नहीं किया। आप चाहें तो पाउडर के साथ भी सेट कर सकते हैं। हाँ, एक और मेरे पास कमेंट आएगा कि आ, हमारे पास मतलब कि फेशियल ऑयल नहीं है, कोई फेस सीरम नहीं है, नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे भी जिनकी बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है वही, मैं तब भी मैं तो ज़्यादातर विंटर्स में ही ये ऐड करती हूँ, लेकिन मैंने सिर्फ इसलिए इस वीडियो में बताया ताकि जिनकी ड्राई स्किन है वो भी इनको यूज़ कर सकें, ठीक है, वो भी इजीली, क्योंकि जब हम पाउडर मिक्स करते हैं ना अपनी फाउंडेशन में पाउडर के प्रोडक्ट्स, तो हमारी जो फाउंडेशन है वो थोड़ी सी थिक हो जाती है, तो उसको ब्लेंडेबल करने के लिए हमें थोड़ा सा सीरम वगैरह ऐड करना पड़ता है, तो आप उसको भी स्किप कर सकते हैं। कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमने सीरम हमारे पास नहीं है, आपके पास जौन सा है आप उसको ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। ये नहीं है जौन सा आपके पास है आप वो सीरम अप्लाई कर सकते हैं। ड्राई स्किन वाले, अगर आपकी नॉर्मल है, ऑयली है, तो तो आपको इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये है मेरा एक छोटा सा डेमो, और मैंने आपको पूरा बताया कि आ, मतलब पार्लर सीक्रेट कैसे हम अपने घर पर रेडी कर सकते हैं अपना बेस makeup एक पार्लर की तरह। अपना बेस बिल्कुल आपका रेडी हो जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे, अच्छी लगे, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और फ्रेंड्स एंड फैमिलीज में शेयर कीजिएगा। और अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे फॉलो ज़रूर कीजिएगा मेरे पेज को। Thank you, thank you so much.